अब हम लोग क्या करेंगे कि जो मैंने आपको बोला था कि हम लोग पहले क्लीन करेंगे अपने फाइल स्ट्रक्चर को, ठीक है। तो देखो ये जो फोल्डर था पब्लिक, इसमें सब कुछ रहेगा बिल्कुल, क्योंकि इसमें काम करने के लिए आपके पास क्या है, सिर्फ इंडेक्स डॉट एच टी एम एल है और उसको हम लोग वैसे ही रहने देंगे अभी। तो पब्लिक वाले फोल्डर में हमें कुछ भी डिलीट नहीं करना है, लेकिन एस आर सी फोल्डर में हम लोग सब कुछ डिलीट कर देंगे, फिर से नया लिखने वाले हैं। क्यों? ताकि आप लोगों को समझ में आए कि कितना मिनिमम कोड चाहिए React JS को लिखने के लिए और कैसे कैसे सारी चीज़ें लिखी जाती है, ठीक है। तो ये तो फेसबुक वालों ने बना के दिया होता हमें ताकि हमारा ये आउटपुट आ सके, ठीक है, ताकि ब्लैंक प्रोजेक्ट ना दिखे, कुछ दिखे, ठीक है, वेलकम करने के लिए। तो अब हम लोग क्या करते हैं, एक एक करके सारा फाइल डिलीट कर देते हैं। तो ये जो ऐप डॉट जे एस है इसको भी हम लोग डिलीट कर देते हैं, मूव टू रिसाइकिल बिन, इसे भी डिलीट कर देते हैं। हम लोग बेसिकली यहाँ पे कुछ भी नहीं रखने वाले हैं, राइट। Index dot C S S सब कुछ डिलीट करेंगे हम लोग, फिर से सब कुछ लिखने वाले हैं। इंडेक्स डॉट जे एस भी डिलीट करेंगे। देखो ये मेन फाइल है, इसका रहना जरूरी है, लेकिन फिर भी इसको भी डिलीट करेंगे हम लोग। सब कुछ डिलीट करेंगे, फिर से खुद से एक एक लाइन लिखेंगे और एक एक लाइन समझेंगे, ठीक है। टेस्टिंग हम लोग करने नहीं वाले हैं, तो ये तो अभी मैं बनाऊंगा भी नहीं, जब टेस्टिंग वेस्टिंग वाला बात आएगा तो करेंगे इसको, ठीक है। तो मैंने क्या किया, एस आर सी फोल्डर कर दिया एम्प्टी। अब इस एस आर सी फोल्डर में कुछ भी नहीं है, ठीक है। हमारा सर्वर स्टार्ट है, इसलिए अगर आप यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे क्या दे रहा है ये देखो। अब आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी। क्या पता चलेगा, ये कह रहा है फेल्ड टू कंपाइल, और एरर क्या बता रहा है कि एस आर सी फोल्डर में इंडेक्स डॉट जे एस नहीं है। तो इससे आपको क्या पता चला, इससे आपको मेन ये पता चला कि इस एस आर सी फोल्डर में एक फाइल होना जरूरी है। तो हम लोग वो फाइल बनाते हैं, उसका नाम क्या है, इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है। इससे आपको ये तो पता चल गया कि एक फाइल जावास्क्रिप्ट का होना चाहिए एस आर सी वाले फोल्डर में अगर आप React प्रोजेक्ट बना रहे हो तो, राइट। यहाँ पे जो पब्लिक वाला फोल्डर है उसमें क्या है, एक इंडेक्स डॉट एच टी एम एल है। इसमें हमने एक रूट डिव बना दिया है जिसमें हमारे सारे component जाने वाले हैं, ठीक है। तो हमारा index dot H T M L जितना बना के उन्होंने दिया है उतना एनफ है प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए। इसको हम लोग बंद कर देते हैं, इसमें हम लोग कुछ नहीं करेंगे। लेकिन अभी आपको पता चल गया ना कि एस आर सी में इंडेक्स डॉट जे एस होना जरूरी है। अब फिर से हम लोग वहां जाते हैं और अब आप देखोगे तो अब फिर एक अलग तरह का एक हमें क्या दे रहा है, वो एरर दे रहा है। क्या दे रहा है, मॉड्यूल बिल्ड फेल्ड, ठीक है, कि मॉड्यूल बिल्ड नहीं हो रहा। अब ये सब क्या है ये मैं अभी आपको बताऊंगा। अब देखो, अब हम लोग क्या करते हैं, इस इमेज को समझते हैं। तो अभी मैंने आपको क्या बताया था कि ब्राउजर जो है जहां पे आप आउटपुट देख रहे हो वहां कहां से आ रहा है, जो H T M L, index dot H T M L है हमारे पास, जो यहाँ पे पब्लिक फोल्डर में इंडेक्स डॉट एच टी एम एल है, उस वाले फाइल से आ रहा है, ठीक है। मैंने आपको यही बताया था। उसके आगे देखो तो क्या है, हमें पता चल गया कि हमें React करने के लिए इंडेक्स डॉट जे एस फाइल भी होना जरूरी है, और कहाँ होना जरूरी है, एस आर सी फोल्डर में। इस वाले फोल्डर में हमारा एस आर सी फोल्डर में इंडेक्स डॉट जे एस होना जरूरी है। तो अभी आपको ये पता चल गया। अब देखो बस इतना मिनिमम कोड चाहिए हमें। अब हम लोग इंडेक्स डॉट जे एस अभी हमारा ब्लैंक है, इसीलिए अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एरर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो, अब हम लोग को मिनिमम क्या-क्या लिखना है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली चीज, हम लोगों को इंपोर्ट करना है React डॉम का जो लाइब्रेरी, जो मॉड्यूल यहाँ पे रखा गया है ना नोड मॉड्यूल में, उसको इंपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट कैसे करते हैं हम लोग, आपको पता ही है। यहाँ लिखते हैं इंपोर्ट और फिर आप नाम दोगे React डॉम, ठीक है, फ्रॉम कहाँ से, React डॉम लाइब्रेरी, ठीक है। तो इसको आपने लिख दिया। तो इससे क्या हुआ, React डॉम जो लाइब्रेरी था वहां से हमने React डॉम नाम का ऑब्जेक्ट को क्या कर लिया, इंपोर्ट कर लिया। इसमें कैपिटल आर हम लोग लिखेंगे, ठीक है, React DOM from React DOM, right. अब उसके बाद हमारा काम क्या है कि हम लोग यहाँ पे जो अभी हमने जस्ट अभी React डॉम नाम का ऑब्जेक्ट को इंपोर्ट किया है उसको यूज करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं React डॉम और उसके अंदर एक मेथड होता है रेंडर, तो वो आपको लिखना जरूरी है। तो रेंडर लिखा और यहाँ पे कर दिया, ठीक है। अब इसको हम लोग बस इतना सा सेव कर दे रहे हैं। अभी इसमें दो पैरामी-, पैरामीटर पास होता है, लेकिन अभी हम लोग कोई पैरामीटर पास नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग आउटपुट की तरफ जाके देखेंगे तो अभी भी हमारे पास क्या आ रहा है कि मॉड्यूल बिल्ड फेल्ड। तो अब हम लोग यहाँ पे दो पैरामीटर जो कंपलसरी होता है वो डालते हैं। पहला होता है जो भी आप जो जे एस एक्स मैंने आपको बताया था ना, इसमें हम लोग एच टी एम एल में नहीं लिखते हैं, हम लोग जे एस एक्स लिखते हैं। वो देखने में एच टी एम एल के जैसा ही होता है, बट उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, JavaScript के साथ मिक्स वगैरह कर सकते हैं, राइट। तो हम लोग यहाँ पे एक सिंपल सा क्या करते हैं, एच टू एलिमेंट लेते हैं और उसमें लिख देते हैं हाई, राइट, फर्स्ट थिंग। और उसके बाद दूसरा जो पैरामीटर होता है वो हमें बताना होता है कि ये जो भी आपने जो यहाँ पे पास किया है वो कहाँ जाएगा। तो आपको तो पता है वो कहाँ जाएगा, इस index dot H T M L में जो ये हमारा रूट नाम का डिव था उसके अंदर हमें भेजना है, राइट। तो JavaScript में हम लोग कैसे काम करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे document dot get element by I D, क्योंकि उस जो डिव है उसको हम लोग आईडी से टारगेट कर रहे हैं और उस डिव का नाम क्या है, रूट, यही था। तो हमने यहाँ पे ये बताया कि एक इस index dot H T M L में एक डिव बना हुआ है जिसका रूट है आईडी, ठीक है। तो हमने इसको उस डिव को सेलेक्ट कर लिया इसमें से, और हमने क्या बताया कि ये वाला जो एच टू है उसको पास कर दो उस डिव के अंदर, ठीक है। तो अब हम लोग इसको सेव करेंगे और आउटपुट जाके देखेंगे तो हमारे पास अभी एरर नहीं आ रहा है, राइट। तो देखो हमारे पास क्या हुआ, यहाँ पे हाई लिखा हुआ आ चुका है। तो आपको इतना तो समझ में आ गया कि अभी तक हमने क्या किया। अब हमारा क्या हो गया, React का ऐप या वेबसाइट चलना स्टार्ट हो गया। हमें क्या चाहिए था, सिर्फ एसआरसी फोल्डर में एक index dot J S और हमें इंपोर्ट करना था React डॉम लाइब्रेरी में जो React डॉम नाम का ऑब्जेक्ट है उसको, और उस ऑब्जेक्ट का एक मेथड होता है रेंडर, उसको हमने कॉल किया। यहाँ पे हमें जो भी जे एस एक्स या एच टी एम एल पास करना था वो हमने पास किया। जे एस एक्स ही पास हुआ है क्योंकि एच टी एम एल आप डायरेक्ट पास नहीं कर सकते।
तो ये JSX का ही है। तो JSX का आपने पास किया एक h2 और बता दिया कि कहाँ पे करना है, ठीक है। और आपका क्या हुआ, index dot J S complete हो गया। बस यही दो लाइन से क्या होता है, React ऐप स्टार्ट हो जाता है और आप देखो यहाँ पे आपको हाई लिखा हुआ मिल जाता है, राइट। अब बात करते हैं कि कुछ CSS ऐसा होता है जो हमारे पूरे वेबसाइट पे सेम होता है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं कि इसी इंडेक्स फाइल के साथ अटैच कर देते हैं, क्योंकि हमारा मेन फाइल यही है ना, जो भी चीज हम भेजेंगे इसी के थ्रू भेजेंगे, ठीक है। देखो हम लोग वेबसाइट को टुकड़े टुकड़े में बांट रहे हैं components में, और उन components को कहाँ भेज रहे हैं, index dot H T M L पे भेज रहे हैं इस फाइल में, और इस वाले डिव के अंदर भेजेंगे components को। लेकिन वो component जा कहाँ से रहा है, इस इंडेक्स डॉट जे एस से जा रहा है। तो हम लोग यहीं पे जो हमारा यूनिवर्सल CSS रहेगा उसको यहीं पे अटैच करेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि एक CSS file भी यहाँ पे बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग एक CSS file बनाते हैं, न्यू फाइल किया और उसका भी नाम रख देते हैं index dot C S S, ताकि हमें पता चल जाए। देखो हम नाम कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन हमने index dot C S S इसलिए रखा ताकि हमें पता चल जाए कि ये जो index dot J S बनाया है उसके लिए कनेक्शन के लिए बनाया है। तो दोनों एक साथ भी रहेगा तो हमें पता चल जाएगा कि इस JS file के लिए हमने ये CSS बनाया था। और इस CSS file में आप कुछ भी लिख सकते हो। जैसे देखो मैं यहाँ पे करता हूँ बॉडी का कलर थोड़ा सा चेंज करता हूँ, ठीक है। मैं इस CSS file में क्या लिखता हूँ, बैकग्राउंड कलर, और अभी के लिए हम लोग ये वाला कलर एज्योर यूज कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो मैंने सेव कर दिया। अब हमें अपना CSS को इस JS file में लगाना है, तो उसके लिए हमें एक लाइन और लिखना पड़ेगा, इंपोर्ट, और CSS file का पाथ देना होगा, ठीक है। तो CSS file का पाथ क्या है, dot slash index dot index dot C S S, यही नाम हमने रखा था, सॉरी CSS, ठीक है। तो बस आपको बस इतना सा काम करना होता है और आपका क्या हो गया, CSS attach हो गया। अब देखो अगर आप यहाँ पे आके आउटपुट देखोगे, यहाँ पे आके आप रिफ्रेश करोगे तो देखो हमारा कलर बदल गया, बदल गया। तो हमारा क्या हो गया, CSS attach हो गया। आपको पता चल गया कि यूनिवर्सल CSS कैसे अटैच किया जाता है अपने React प्रोजेक्ट में। अब हमारा नेक्स्ट काम क्या है कि हम लोगों को क्या काम था, components बनाना, ठीक है। और components में अभी हमने क्या किया, सिर्फ एक लाइन लिख दिया है, लेकिन हम लोगों को पूरे वेबसाइट को किस में तोड़ना था, components में तोड़ना था। तो अब हम लोग देखेंगे अपना पहला component बनाकर कि कैसे बनाते हैं। उससे पहले हम लोग क्या करते हैं कि फिर से हम लोग थोड़ा इमेज से समझते हैं इस चीज को। तो देखो अभी तक हम क्या कर रहे थे, यहां तक कि हमारे ब्राउजर पे क्या जा रहा था, index dot H T M L जा रहा था, लेकिन उसमें कंटेंट कहां से आ रहा था, index dot J S से आ रहा था। अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एक component बनाएंगे app dot J S, ठीक है। वेबसाइट को हम लोग component component में तोड़ रहे हैं, तो हम लोग एक component बनाएंगे जिसको भेजेंगे index dot J S में, और वो इंडेक्स डॉट भेजे, भेजेगा index dot H T M L में, और index dot H T M L यहाँ ब्राउजर पे दिखने वाला है, राइट। तो अब हम लोगों का काम क्या है कि यहाँ पे इसी SRC folder में हम लोग क्या करते हैं कि एक और फाइल बनाते हैं जिसका नाम होगा app dot J S। आप नाम कुछ भी रख सकते हो यहाँ पे, कोई जरूरी नहीं है कि यही रखो, लेकिन हम लोग app dot J S अभी फिलहाल के लिए रखते हैं, राइट। app dot J S कर दिया।
अब इस app.js में हम लोग क्या लिखने वाले हैं, अपना पहला component लिखने वाले हैं। तो component कैसे लिखा जाता है, मैंने आपको बताया था कि component क्या होता है, एक नॉर्मल function होता है जो कि एक पेज में रखा रहता है। तो आप क्या कर सकते हो, नाम उस function का कुछ भी दे सकते हो, बट हम लोग यहाँ पे अपने सुविधा के लिए, आसानी के लिए हम लोग क्या करते हैं, नाम वही देंगे जो फाइल को दिया है, ताकि हमें पता चले, ठीक है। और एक फाइल में एक ही component रखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, एक function बनाने वाले हैं और ऐप नाम का ही function रहेगा, ठीक है। देखो आप ऐसे ही function बनाते हो, बनाते हो। अब इस function को के अंदर हमें क्या करना है, कुछ भी चीज रिटर्न करना है। तो रिटर्न आप कैसे करते हो, ऐसे लिखते हो रिटर्न, ठीक है। और यहाँ पे मैं कर देता हूं फिलहाल एच वन रिटर्न करते हैं या एच थ्री रिटर्न करते हैं, और यहाँ पे लिख देते हैं फर्स्ट component, फर्स्ट component, ठीक है, फर्स्ट component लिख दिया। अब इस चीज को हम लोग क्या कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं। मतलब ये जो हमारा function है वो हमें रिटर्न करके देगा ये JSX का कोड। ये देखने में HTML लग रहा है पर JSX ही है। JSX क्या है, फिर से रिपीट कर रहा हूं, मैं बार-बार JSX ही बोलूंगा, या अगर मैं गलती से HTML भी बोल दूं तो आप समझ लेना कि JSX की बात कर रहा हूं। React में HTML equal to JSX, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या पास कर रहे हैं, JSX पास कर रहे हैं। JSX है क्या, HTML को इंप्रूव इस तरीके से किया गया है कि उसको हम लोगों को एज ए स्ट्रिंग पास नहीं करना पड़ता है, डायरेक्ट हम JavaScript में लिख सकते हैं HTML, right. तो अभी हमने क्या किया, एक S3 पास कर दिया टैग। अब हम लोगों का काम क्या है कि इसको इस index.js तक पहुंचाना है। तो यहाँ पे इंपोर्ट करने के लिए सबसे पहले हमको लोगों को क्या सीखा है हम लोगों ने कि इसको आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अभी हम लोग लिखेंगे एक्सपोर्ट, और इसी function का नाम हम लोगों को क्या करना है, भेजना है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे ऐप। अब यहाँ पे हम लोग इसको डिफॉल्ट हमेशा भेजेंगे, डिफॉल्ट, ठीक है, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट ऐप। डिफॉल्ट इसलिए भेजा गया है ताकि यहाँ पे हम लोग उसका नाम अगर चेंज करना चाहें तो कर सकें, ठीक है। तो इसीलिए हमने क्या किया, एक function बनाया, यही है हमारा component. अभी हमारे component में क्या है, सिर्फ एक एच थ्री है, एच थ्री टैग है, और उसको हमने यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया। अब यहाँ पे जाके हम लोगों का क्या करना, क्या काम होगा, उसको पहले इंपोर्ट करना। तो चलो उसको इंपोर्ट करते हैं। हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट ऐप वहां से भेजा था तो ऐप ही रिसीव कर लेते हैं, क्योंकि डिफॉल्ट है तो किसी करली ब्रेसेस में डालने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे फ्रॉम, और उसका हम लोग पाथ बताएंगे कि कहाँ से, तो dot slash app dot J S file बता दिया। लेकिन यहाँ पे आप JS को स्किप कर सकते हो क्योंकि JavaScript का फाइल है तो वो डिफॉल्ट माना जाता है, राइट। तो यहाँ पे हमने सेव कर दिया। अब हम लोग जो हमने डायरेक्ट यहाँ पे JSX का कोड पास किया था, React अभी क्या बताया हमने, component को टुकड़े टुकड़े में तोड़ते हैं और उस component को भेजते हैं। तो यहाँ पे हमने अब एक component बना लिया है app.js, तो उसको भेजना है। तो उसको भेजने का तरीका क्या होता है कि हम लोग एक HTML के टैग जैसा ही लिखते हैं और उसके अंदर उस component का नाम पास कर देते हैं। ये देखो कुछ इस तरीके से, ठीक है। HTML का टैग ऐसे ही होता है, अगर आप इमेज टैग आपने यूज किया हो तो कुछ इसी तरीके से होता है। तो हम, हमारा जो component होगा वो भी HTML के जैसा ही एक टैग बनेगा और उसका नाम हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होना चाहिए, क्योंकि देखो JSX code है तो अल्टीमेटली HTML में ही कन्वर्ट होने वाला है। तो ये जो React है वो पहचानता ऐसे ही है। अगर आप यहाँ पे h2 लिखते हो, देखो HTML का कोई भी टैग स्मॉल लेटर से लिखा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए React वालों ने ये कहा है कि HTML के आप टैग में हमारा component भी लगाओगे तो component और HTML tag में हम लोग डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे कि आप HTML का टैग का नाम हमेशा से स्मॉल लेटर में लिखते थे, लेकिन हमारा जो component रहेगा उसका आप पहला लेटर कैपिटल लिख देना, तो उससे हमें पता चल जाएगा और यूजर को भी जो कोडर है उसको भी पता चल जाएगा कि ये component पास हुआ है, ये कोई HTML का नहीं था कोड, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया, एक app.js नाम का फाइल बनाया, उसके अंदर एक function लिखा, वही function हमारा component है और उस component में हमने क्या पास किया, s3, और उसको एक्सपोर्ट कर दिया यहाँ से, और index.html में उसको इंपोर्ट किया और उसको यहाँ पे भेज दिया। और भेजते हम लोग कैसे हैं component को, component कैसे लिखते हैं, HTML के टैग जैसा ही लिखते हैं और जो हमारा component जो यहाँ पे इंपोर्ट किया है उसका नाम यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। तो अब हमारे पास अगर आप यहाँ पे आओगे हमारे React ऐप में और यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ आ रहा है, फर्स्ट component लिखा हुआ आ गया, फर्स्ट component. तो इसका मतलब आपको समझ में आ गया कि आपने जो एक component बनाया वो index.js के थ्रू index.html में पहुंच गया है। अब हम लोग एक और चीज देखते हैं। अभी हमने क्या किया कि सिर्फ एक h3 रिटर्न किया था, राइट। अब मान लो यहाँ पे मुझे क्या करना है कि एक h2 भी या एक पैराग्राफ भी रिटर्न करना है, राइट। और यहाँ पे मैं लिखता हूँ this is a p tag, ठीक है, दो चीज रिटर्न करना था। तो आप तो पहले यहाँ पे देखो, यहाँ पे एरर जैसा दिखा रहा है और अगर आप आउटपुट आओगे और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे फेल टू कंपाइल आ गया। क्यों आया ऐसा? हम एक से ज्यादा component पास करना था हमें तो। तो देखो जो रिटर्न होता है वो हमेशा एक ही चीज पास करता है। तो आपको जब भी आपको एक से ज्यादा JSX का कोड या टैग या HTML का टैग पास करना हो तो उसको आपको एक रैपर में डालना होता है। तो आप क्या करो कि एक डिव में डाल दिया करो। दोनों चीज को हम लोग क्या करेंगे, एक डिव के अंदर बंद कर देंगे। मतलब समझ रहे हो, हम यहां से एक ही टैग पास कर सकते हैं और उसके अंदर उसका चिल्ड्रन जितना भी रहे। जैसे देखो फॉर एग्जांपल यहां पे अभी हमने उसको डिव के अंदर बंद कर दिया तो देखो क्या हो गया, यहाँ पे वो दोनों चीज काम कर रहा है। तो ये अल्टीमेटली हुआ कैसे, ये हुआ कुछ इस तरीके से कि डिव के अंदर हमारा एक क्या था, एच थ्री था, उसके अंदर एक पी टैग था और फिर डिव टैग बंद कर दिया। तो अल्टीमेटली पास क्या किया आपने, ये डिव पास किया, उसके अंदर बाकी सारा चीज है। लेकिन अगर आप सिर्फ एच थ्री और ये दोनों साथ में पास करते हो तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, आप यहाँ पे दो टैग पास कर रहे हो, ठीक है। तो ये एरर है, रिटर्न हमेशा एक ही टैग हो सकता है, ठीक है। तो एक टैग को करने के लिए हमें हमेशा एक टैग की तो जरूरत नहीं पड़ेगा, हम तो बहुत सारा कोड लिखेंगे JSX या HTML का और उसको हमको भेजना है। तो आप जब भी कोई component बनाते हो तो उसको जो भी HTML रहेगा उसको एक डिव के थ्रू भेजना है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, देखो डिव के थ्रू भेजा नहीं जाता है, आप अगर एक component कुछ भी लिखोगे वो चला जाएगा, लेकिन डिव क्या है, एक तरह का HTML में रैपर ही होता है। डिव हम लोग किस लिए बनाते हैं, एक रैपर बनाते हैं, एक बॉक्स बनाते हैं जिसके अंदर सारा चीज रखते हैं। तो यहाँ पे भी हम लोग उसी चीज को यूज करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, एक डिव बनाएंगे, एक डिव HTML का डिव टैग लेंगे और उसके अंदर जितना भी हमारा HTML का कोड रहेगा उसको डाल देंगे। ये देखो यहाँ पे हमने क्या किया, यही काम किया, डिव में डाल दिया। अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिख दूं और ये देखो, तो अब आपको दिख रहा है, अब हमारा जो एच थ्री और पी टैग है वो चिल्ड्रन बन गया। किसका चिल्ड्रन बना, इस डिव टैग का चिल्ड्रन बन गया। आप देख रहे हो इस डिव टैग का चिल्ड्रन बन गया एच थ्री और पी। तो अब ये वैलिड सिंटैक्स है। और इसको थोड़ा सा और अच्छे तरीके से देखने के लिए और पढ़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, रिटर्न को पैरेंथेसिस के अंदर बंद कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे ओपन किया और यहाँ पे जहाँ पे सेमी कॉलन आपने बंद किया वहां पे पैरेंथेसिस के अंदर बंद कर दिया। तो अब देखो, अब ये देखने और पढ़ने में बिल्कुल आसान हो रहा है, आपको समझ में आ रहा है कि रिटर्न के अंदर हम लोग पैरेंथेसिस लिया, इसका मतलब ब्लॉक ऑफ कोड भेज रहे हैं, बहुत सारा कोड भेज रहे हैं। और उस कोड के अंदर आपको एक चीज ध्यान रखना है कि आप हमेशा एक ही टैग भेज सकते हो। हाँ, उसके अंदर कितना भी चीज हो लेकिन टैग आप एक ही भेज सकते हो। तो यहाँ पे हमने क्या किया, अपने जो भी दोनों कोड को एक टैग के अंदर बंद कर दिया, तो अब वो वैलिड सिंटैक्स हो गया। आप यहाँ पे आप अगर आप जाके देखोगे तो हमारा आ चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, अभी मैंने आपको एक चीज बताया था कि जब भी आप component बनाते हो तो हर component का सीएसएस आपको अलग रखना है, ठीक है। देखो एक तो हुआ मेन सीएसएस जो कि यूनिवर्सल होगा, हर एक component में काम आएगा, तो उसको हम लोगों ने कहाँ डालना था, इंडेक्स डॉट सीएसएस में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बॉडी का फिलहाल आपको एग्जांपल बना के दिखा दिया था। अब मान लो ये जो हमने डिव बनाया है इसको हम लोगों को स्टाइल करना है, इसका बैकग्राउंड कलर कुछ अलग देना है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर एक component है ना, इसको हम लोग रीयूज कर सकते हैं। तो इस component के लिए अलग से सीएसएस लिखना है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक और सीएसएस का फाइल बनाएंगे यहीं एसआरसी फोल्डर में, और इसका भी नाम वही component वाला फाइल का ही नाम रख देंगे, ऐप डॉट सी एस एस। आप अलग रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग ऐसा इसलिए रखते हैं ना नाम, ताकि इस देखो आप React ऐप बना रहे हो, component में तोड़ रहे हो, तो component तो बहुत सारा होगा, तो इसमें ना नाम बहुत सोच के रखा जाता है component का। पहली चीज वही नाम रखो जो अंदर आप बना रहे हो, ठीक है। और दूसरी चीज, जब आप सीएसएस बनाते हो किसी component के लिए तो एकदम बिल्कुल सेम नाम रखना। उससे क्या फायदा होगा, कि CSS और JS दोनों आजू बाजू ही रहेगा। देखो यहाँ पे देखना, क्योंकि इन दोनों का नाम सेम है तो इसलिए index.css और index.js दोनों साथ में है। उसी तरीके से अभी हमने नया app.css बनाया और app.js के साथ में वो दिख रहा है, क्योंकि नाम सेम होगा तो साथ में दिखेगा। तो आपके लिए क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जिस component के लिए आप CSS लिखोगे वो उसके ऊपर ही दिखने वाला है आपको, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे इसीलिए नाम हमेशा ऐसे ही रखना है, जरूरी नहीं है कि नाम यही हो, लेकिन हम लोग नाम जानबूझ के ऐसा रखते हैं ताकि component के साथ ही रहे वो। जब फाइल स्ट्रक्चर आपका है ना तो वो अल्फाबेटिकली ऑर्डर में रहता है, तो उसी वजह से क्या होगा, ये दोनों साथ में रहेगा, app.css और app.js। और आपको पता भी चल जाएगा कि ये जो CSS file लिखा गया है वो हमारे app.js वाले component के लिए लिखा गया है, राइट। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, app.css में कुछ लिखते हैं। जैसे मान लो एक क्लास बनाते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं ऐप कंटेनर, कंटेनर, ठीक है। और इस क्लास को हम लोग क्या करेंगे, एक बैकग्राउंड कलर दे देते हैं और अब की बार कलर हम लोग कर देते हैं ये कोरल, ठीक है। कोरल ले लिया हमने कलर, अब हमने सेट कर दिया। अब हमें क्या, हमारा काम क्या है कि इस app.js में जो component लिखा था, इस वाले जो डिव है इसको स्टाइल कर रहे थे, बैकग्राउंड कलर दे रहे थे, तो यहाँ पे हमें क्लास लगाना है। लेकिन अब आपको याद ये रखना है कि ये HTML नहीं है, तो कुछ चीजें इसमें चेंज हुआ है। जैसे क्लास को आप डायरेक्ट क्लास नहीं लिख सकते, ठीक है, उसके लिए आपको लिखना होता है क्लास नेम, ठीक है, क्लास नेम, राइट। और उसके बाद आप यहाँ पे क्लास नेम देते हो। तो हमने अभी जो क्लास बनाया जिसको स्टाइल किया उसका नाम क्या है, ऐप कंटेनर, तो इसको हम लोग इसके अंदर डाल देते हैं। देखो आप यहाँ पे क्लास नेम लिखोगे, लेकिन React जब index.html में इसको ले जाएगा तो उसको क्लास कर देगा, ठीक है। लेकिन अभी आपको क्लास नेम लिखना है, जहां जहां पे HTML में आपको क्लास था उसको आप कन्वर्ट करके क्लास नेम कर देना है, राइट। और अब आके आप आउटपुट देखोगे और यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो ये चेंज नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? ओके, ये कनेक्ट कैसे होगा? हमने इस CSS file तो लिख दिया, लेकिन CSS file को कनेक्ट किया यहाँ पे। यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, आपको मैंने यहाँ index.js में क्या बताया था कि आपको क्या करना है, इंपोर्ट करना है उस CSS file को उसी component में। तो अभी हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट नहीं करेंगे, यहाँ पे तो वही रहेगा जो यूनिवर्सल था। जो component बनाएंगे और जिसके लिए CSS बनाएंगे उसी के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, उसको इंपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग अभी क्या लिखने वाले हैं, यहाँ पे हम लोग लिखने वाले हैं इंपोर्ट, इंपोर्ट सॉरी इंपोर्ट लिखना था हमें, और उसके बाद CSS का पाथ देना है, ठीक है। तो पाथ हमारा क्या है, dot slash app dot J S, app dot sorry C S S, C S S file attach कर रहे हैं। देखो अब हमारा क्या हुआ, ये जो app dot C S S लिखा था वो आके यहाँ पे अटैच हो गया। अब और जहां जहां पे ये component पास किया जाएगा, अब ये ऑटोमेटिक जो CSS हमने लिखा वो इस component के साथ चला जाएगा। तो अब अगर आप यहाँ पे आके देखोगे तो अब हमारा CSS apply हो गया, ठीक है। तो अभी देखो, अभी आपको दो चीज पता चल गया होगा कि फर्स्ट थिंग index.js रखना जरूरी है, और index.js में ही हम लोग क्या करते हैं, बताते हैं कि रूट नाम का एक डिव बना हुआ index.html में, उसमें हम लोगों को अपना component पास करना है। तो हम लोगों ने अभी एक ऐप ऐप component बनाया, उसको यहाँ पे पास कर दिया। और सीएसएस फाइल आप क्या करते हो, यूनिवर्सल वाला index.js में कनेक्ट कर देते हो। फिर हमने app.js नाम का क्या बनाया, एक component बनाया। component कैसे बनता है, एक नॉर्मल function होता है, उसमें हम लोग रिटर्न करते हैं JSX का कोड और उसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर देते हैं ताकि index.js में इंपोर्ट किया जा सके। फिर इस component के लिए जब सीएसएस बनाना था तो हमने उसी नाम से फाइल बनाया और उसमें सीएसएस लिखा और उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया, ठीक है, वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया। तो अब आपको, आपने पहला component अपना बना लिया और React में लगा दिया। अब देखो, अब फिर से जरा हम लोग इमेज पे चलते हैं। अभी तक हमने क्या देखा, यहां तक देख लिया कि हम एक component बनाते हैं और उस component को index.js में भेजते हैं और वहां पे index.js में बताते हैं कि index.html में एक रूट नाम का डिव है, उसमें डालो और ये index.html ultimately browser पे जाके हमें दिख जाता है, ठीक है। लेकिन अब सोचो यहाँ पे हम अपने वेबसाइट है उसको हम लोग अब components में तोड़ने वाले हैं, तो components तो बहुत बनने वाले हैं, लगभग सौ से भी ज्यादा बन जाएगा। और ये सही बात है, नॉर्मल है, ये React के लिए नॉर्मल है। तो अगर हम लोग इस एसआरसी फोल्डर में ही सौ लिख देते हैं component और उसका फिर सौ सीएसएस भी लिखेंगे तो ये थोड़ा क्या हो जाएगा, ये थोड़ा मेसी हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि एक फोल्डर बनाते हैं, ठीक है, फोल्डर फोल्डर में रखेंगे हम लोग। कुछ अब ऐसा काम करने वाले हैं। ये जो हमारा app.js था ना, ये वाला app.js, यहाँ पे ये यहाँ, यहाँ देखो, ये जो app.js था, इसको हम लोग क्या करेंगे कि एक पेरेंट या एक कह लो मास्टर component की तरह यूज करेंगे, ठीक है। तो अब हमारा जो app.js है वो parent component होगा, मतलब जो हम लोग अपने वेबसाइट को टुकड़े टुकड़े में तोड़ने वाले हैं ना, वो एक फोल्डर बना के रखेंगे उसमें, और यहां से सारा component को हम लोग एक एक करके app.js में भेजेंगे, समझ रहे हो। तो app.js हमारा parent component या मास्टर component कह सकते हो, ठीक है, जहां पे जाके कनेक्ट होगा। और हम लोग एक फोल्डर बना लेंगे, उसके अंदर फिर हम लोग अपना component वगैरह रखेंगे। और इस फोल्डर के अंदर अगर हमारा मन किया तो हम लोग अलग-अलग और फोल्डर बना सकते हैं। इस फोल्डर के अंदर आपको जितना फोल्डर बनाना बनाते रहो, ठीक है। मान लो हेडर बना रहे हो तो हेडर का एक अलग फोल्डर बना के उसमें components बनाया, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, इस app.js जो अभी हमने बनाया था उसको as a parent component use करेंगे, जहां पे छोटे-छोटे जो सब components हैं उसको आके जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो हमारा एक तरह से समझ लो कि ये गेटवे, मतलब एक गेट है component का, कि जितने भी component बनाएंगे वो इसी component के थ्रू index.html में जाएगा। index.html को हम लोग गंदा नहीं कर रहे हैं अभी फिलहाल के लिए। index.html में हम लोग एकदम क्लीन रख रहे हैं और यहाँ पे सिर्फ एक, एक component पास करेंगे और वो component हमारे लिए क्या बन जाएगा, एक गेटवे बन जाएगा, एक पास बन जाएगा जहां से हम लोग छोटे-छोटे component को भेजेंगे, ठीक है। तो हम लोग अब क्या करते हैं, इन सबको पहले हटाओ और यहां पे एसआरसी फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर बनाते हैं और इस फोल्डर का नाम रखेंगे component, components.
ठीक है, components एस कर देते हैं क्योंकि बहुत सारे components इसमें रहने वाले हैं। ठीक है, तो हमने बना दिया। अब इसके अंदर हम लोग अपना नया component बना सकते हैं। एक चीज और फिर से मैं बता दे रहा हूं, अभी बताया था कि हम लोग एक हर component के लिए एक अलग फाइल रखेंगे। ठीक है, हाँ ये बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारा component बनने वाला है, इसीलिए हम लोग फोल्डर बाय फोल्डर करके component को रखेंगे ताकि हम लोग मैनेज कर सकें, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि आप एक वेबसाइट को components में तोड़ रहे हो तो बहुत ज़्यादा component बनेगा और हर component के लिए एक अलग फाइल रहेगा। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या किया, एक component फोल्डर बना लिया है। अब हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे एक क्या बनाएंगे, छोटा सा component बनाते हैं कोई भी। तो अभी फिलहाल के लिए मैं उसका नाम रख लेता हूं सब component, ठीक है, या चाइल्ड component नाम रख देता हूं। लो चाइल्ड ही component रख देते हैं या सब component रख देते हैं, पता चल जाता है सब का मतलब क्या होता है कि चाइल्ड ही है। तो यहाँ पे sub component dot JS, JS file ही component बनता है। तो देखो, लेकिन अब यहाँ पे एक चीज आपको और गौर करना है कि हम मैंने नाम कैसे रखा है। नाम हमेशा जो आप फाइल का रखोगे वो मीनिंगफुल रखोगे। ठीक है, यहां हमने लिखा है सब component, तो इसका मतलब क्या हुआ कि component का ये टुकड़ा, ठीक है, मेन component ये नहीं है। तो उसी तरीके से मान लो कि आप बना रहे हो यूजर का लॉगिन करने का इंटरफेस बना रहे हो, तो आप यहाँ पे लिखोगे लॉगिन डॉट जे एस, तो उससे पता चल जाएगा कि ये लॉगिन वाला component है, ठीक है, लॉगिन वाला इंटरफेस है। ठीक है, आप और मान लो कोई बटन बना रहे हो तो आप यहाँ पे लिखोगे बटन डॉट जे एस, मतलब आपको यहाँ पे बहुत सारे component बनने हैं। ठीक है, तो आपको नाम ऐसा रखना है कि नाम देखते के साथ आपको पता चल जाए कि इसके अंदर कोड क्या होने वाला है। ठीक है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग, आपको क्या करना है, नाम जो रखना है उसका स्टार्टिंग कैपिटल रखना है। देखो आप कुछ भी रख सकते हो, स्मॉल लेटर भी रख सकते हो, कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे इसलिए समझा रहा हूं ताकि पढ़ना आसान हो। तो हम लोग क्या फॉलो करेंगे कि फर्स्ट लेटर कैपिटल रहेगा और जो दूसरा वर्ड रहेगा, जैसे यहाँ पे सब के बाद दूसरा वर्ड क्या है, component है, तो component का भी पहला लेटर क्या रहेगा, कैपिटल रहेगा। तो जितने भी वर्ड का फाइल रहेगा वो उसको कैपिटल रखेंगे, वर्ड का पहला लेटर कैपिटल रखेंगे। ठीक है, तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या बना लिया, सब component डॉट जे एस, ये हमारा क्या हो गया, एक सब component हो गया। अब इस सब component के अंदर हमें component बनाना है तो उसके लिए हमें क्या बनाना पड़ता है, एक function बनाना पड़ता है। ठीक है, function का नाम आप कुछ भी रख सकते हो, लेकिन हम लोग यहाँ पे वही रखेंगे जो हमने फाइल का नाम रखा है, ताकि हम लोगों को ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो, जब भी हम इंपोर्ट कर रहे हो तो सेम नाम से कर सकें। तो यहाँ पे हम लोग रखेंगे component, ठीक है, यही नाम है फाइल का और यही नाम से एक function बना देते हैं, और यही function हमारा क्या कहलाता है, एक component कहलाता है। तो चलो यहाँ पे भी अब हम लोग रिटर्न कर देते हैं। रिटर्न आपको बताया था कि मल्टीपल चीज करेंगे, इसलिए इसको क्या करेंगे हम लोग, एक पैरेंथेसिस में बंद कर देंगे, और रिटर्न करने के बाद यहाँ पे आपको जो भी JSX का कोड लिखना है आप लिख सकते हो। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, मान लो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक पी टैग ही ले लेता हूं, चलो, और उसके अंदर लिख देता हूं this is a sub component, ठीक है, this is a sub component कर दिया मैंने। अब इसको क्या करना है, हमारा काम क्या है, इसको एक्सपोर्ट कर देना है यहाँ से। तो हम लोग एक्सपोर्ट भी कर देते हैं, एक्सपोर्ट, और डिफॉल्ट ही हमेशा करो, डिफॉल्ट, और यहाँ पे दे दो सब component. देखो तो इस वाले फंक्शन को हमने भेज दिया। अब जब यहां से हमने इस component को एक्सपोर्ट कर दिया तो हमें इंपोर्ट कहां करना है, जो हमारा पेरेंट वाला जो हमारा component है। parent component क्या है, ये app.js। तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, यहां पे अब हम लोग कोड नहीं पास करके अब हम लोग पास करेंगे अपना component. तो पहले उसको क्या करना पड़ेगा, इंपोर्ट करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे अब हम लोग इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट कैसे करते हैं, इंपोर्ट लिखा और जो फंक्शन बनाया था सब component उसको लिखा, और देखो हमारा जो एडिटर है उसने खुद से पाथ वाथ सब खुद से दे दिया, राइट, ठीक है। तो ये एडिटर का फास्ट था, लेकिन हम लोगों को खुद से अगर आप, आप में नहीं होता तो आपको लिखना पड़ेगा। इंपोर्ट जो एक्सपोर्ट किया है आपने फंक्शन उसको लिखना है, फंक्शन नहीं वो एक तरह से अब component बोला जाएगा यहाँ पे। फ्रॉम और उसका पाथ बता देना। पाथ देखो हमेशा कैसा है, डॉट स्लैश components, मतलब एक फोल्डर जो हमने component बनाया उसके अंदर गया और उसके बाद जेएस का फाइल, ठीक है। तो देखो मैंने नाम सेम रखने क्यों बोला था, इसी वजह से बोला था। अब देखो हमारे पास काम आसान हो गया, यहाँ पे सब component लिखा हुआ है, जो हमारा component है वो भी, और ये भी हमारा जो फाइल जहां से हम कर रहे हैं वो भी सेम है, तो हमें पता चल गया। अब हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे जो हम लोग रिटर्न कर रहे थे ना, उसके अंदर अब हम लोग डायरेक्ट JSX का कोड नहीं लिखेंगे, क्योंकि ये parent component है, इसके अंदर हम लोग component, छोटे-छोटे component पास करेंगे, ठीक है। तो component कैसे पास किया जाता है, एक तरीका ये है कि आप, मैंने क्या बताया था कि HTML के जैसा टैग बन जाता है, आपको यहाँ पे लिख देना पड़ेगा सब component और यहाँ पे खुद से बंद कर देना होगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसे बंद कर दिया, ये रहा सब component. अब अगर आप यहाँ पे जाके हमारे ऐप पे देखोगे तो यहाँ क्या लिखा हुआ रहा है, this is a sub component. देखो तो अब अल्टीमेटली यही वाला काम हो गया। यहाँ पे हमने एक फोल्डर बनाया और उसके अंदर component बनाया और उस फोल्डर के अंदर वाले जो जेएस था उसको कनेक्ट किया app.js से, app.js कनेक्ट हुआ index.js से, index.js कनेक्ट हुआ index.html से, और HTML दिख गया हमारे ब्राउजर पे, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि फ्लो कैसे होता है, React वर्क कैसे करता है। अब एक चीज और मैं आपको बताता हूं कि HTML में एक सिंगल टैग भी होता है और डबल टैग होता है, तो हम लोगों के पास दोनों चीज है फैसिलिटी। अब हम लोग अगर चाहें तो इसको, इस टैग को क्लोज भी कर सकते हैं, क्लोजिंग टैग भी बना सकते हैं। कुछ ऐसे हमें, जैसे HTML में क्लोज कैसे करते हैं, हम लोग ऐसे लिखते हैं तो क्लोजिंग टैग बन गया। तो देखो हम लोग ऐसे भी component को अटैच कर सकते हैं, सिंगल टैग से और डबल टैग से। दोनों में क्या अंतर है और क्या यूज है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, बट आप अभी ऐसा कर सकते हो। देखो अभी भी हमारे पास कोई एरर नहीं होगा, रिफ्रेश करोगे सेम चीज आ गया, ठीक है। और बस आपको याद ये रखना है कि जब आप यहाँ पे HTML का कोई भी टैग पास करते हो, जैसे h2, h2 क्या है, एक HTML का टैग है, तो आपको जब वो पास करना है तो वो आप स्मॉल लेटर में लिख के पास करते हो। HTML का सारा टैग स्मॉल होता है। देखो this is a h2 लिखता हूं मैं, टैग, ठीक है। तो ये क्या है, ये अभी हमारा देखो, अब देखो, अब फिर से वही वाला एरर आ गया। क्यों? क्योंकि हमने दो टैग पास कर दिया। अब अगर हमें दो चीज पास करना है तो अभी यहाँ हमें क्या करना चाहिए था, डिव टैग के अंदर बंद करना चाहिए था इसको। यहाँ पे हम लोगों को कुछ ऐसे लिखना चाहिए था, डिव, और यहाँ पे पास करना चाहिए था ऐसे, इसको बंद कर देना चाहिए था एक डिव में। अब देखो अब ये काम करेगा और यहाँ जाके देखोगे तो यहाँ पे एच टू भी आ गया और ये भी आ गया। तो देखो मैं यहाँ पे अभी पास करने वाले नहीं थे हम लोग, मैंने इसलिए लिखा फिर से रिमाइंड कराने के लिए कि एच टी एम एल का टैग हमेशा स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है, लेकिन जो आपका component होगा उसको आप कैपिटल लेटर से लिखना इसीलिए जरूरी होता है स्टार्टिंग में, क्योंकि उससे पता चल जाता है React को भी, हमारे एडिटर भी। देखो हमारा एडिटर इसको क्या कर रहा है, ग्रीन कलर कर, कर दे रहा है और इसको ब्लू रख रहा है। तो इससे हमें भी पता चल गया, React को भी पता चल गया कि जो ये है स्मॉल लेटर से शुरू हुआ है वो एच टी एम एल का कोर टैग है, और जो ये आपने पास किया है वो एच टी एम एल जैसा दिख रहा है बट वो component पास किया आपने, ठीक है। लेकिन अब ये पेरेंट वाला जो component है, जो हमारा ऐप डॉट जे एस है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ component पास करेंगे, ठीक है। ये सब एच टी एम एल का टैग पास नहीं करेंगे। अभी हमने सिर्फ एक component बनाया तो हम लोग यहाँ पे सिर्फ एक ही सब component पास कर दे रहे हैं और यहाँ पे देखो component आ चुका है, राइट। अब देखो अभी फिलहाल के लिए आप देखोगे तो ये ऐप डॉट सी एस एस में जो हमने लिखा था वो काम नहीं आ रहा, क्योंकि ये जो हमने क्लास लगाया है वो क्लास यहाँ पे कहीं पे लगा हुआ नहीं है। अब इस सब component के लिए अगर मुझे कोई सी एस एस लिखना होता तो क्या करता मैं, इसी फोल्डर में इसी नाम से एक और फाइल बना लेंगे और उसका भी नाम यही रखेंगे, सब component डॉट सी एस एस, ठीक है। एक सी एस एस फाइल बना लिया। अब यहाँ पे मान लो मुझे इस पी टैग को जो इस सब component में है इसमें एक क्लास देना होता, तो क्लास कैसे देते हैं हम लोग, यहाँ पे क्लास नहीं लिखते हैं, क्लास कैपिटल एन और नेम लिखते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक नेम देते हैं और इसका नाम रख देते हैं, अ, रेड, ठीक है, रेड रख दिया इसका नाम। तो ये इसमें हमने क्लास लगाया, इस पी टैग में हमने एक क्लास लगाया। क्लास कैसे लगाते हैं जे एस एक्स में, क्लास के जगह पे हम लोग लिखेंगे क्लास नेम और उसका एक नाम दे देंगे। अब इस जो सब component था इसमें जाके इसको स्टाइल करेंगे तो हमारा क्लास क्या है, रेड है, और इसका हम लोग कलर कर देते हैं रेड, ठीक है, रेड, ताकि जो हमने जो टेक्स्ट लिखा है वो रेड हो जाए। अब इस जो सब component था सी एस एस उसको इसमें अटैच कैसे करते हैं आपको पता है, यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे हम लोग, इंपोर्ट लिखेंगे और सी एस एस फाइल इंपोर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, डायरेक्ट बस पाथ दे देना है। पाथ हमारा क्या है, सब component, सब component, ठीक है, डॉट सी एस एस ये मेंशन करना है। देखो जब आप जेएस का फाइल इंपोर्ट कर रहे हो तो उसका एक्सटेंशन डालना जरूरी नहीं है डॉट जेएस, लेकिन सी एस एस कर रहे हो तो उसका एक्सटेंशन देना जरूरी है, तभी पता चलेगा कि सी एस एस अटैच हुआ है। अब बस हमारा देखो यहाँ पे मैं जाऊंगा तो यहाँ पे ये जो हमने टेक्स्ट लिखा था वो रेड हो चुका है, रेड हो गया। अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं क्या करता हूँ, इस पी टैग के जगह एच वन टैग ले लेता हूँ, अब आपको दिखेगा, बड़ा हो जाएगा थोड़ा वो टैग। ये देखो दिख रहा है, this is a sub component. तो हमने जो सी एस एस लगाया वो अटैच हो गया। तो अब मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग components में कैसे तोड़ते हैं और कैसे अटैच करते हैं, ठीक है। और एक हम लोग component नाम का फोल्डर बना लेते हैं, उसी के अंदर अब हम लोग अपना सब component रखेंगे। और अगर हम लोग चाहें तो इस components के अंदर भी एक अलग फोल्डर बना सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि नहीं। आप, आप इसके अंदर आप जैसे आप इसको रखना चाहते हो ऐसे रख सकते हो, अपना, अपना फाइल स्ट्रक्चर आप डिफाइन कर सकते हो। बट ये बेसिक स्ट्रक्चर रखना जरूरी होता है ताकि आपका जो आर एस आर सी का फोल्डर है ना वो ज़्यादा हैवी ना दिखे, उसमें कुछ चंद फाइलें ही हों और बाकी component तो आप कम से कम 100-200 तो बनाओगे ही, तो वो सारा 100-200 को आप इस component वाले फाइल के अंदर मैंने फोल्डर के अंदर मैनेज करोगे, ठीक है। और इस फोल्डर के अंदर जितने फोल्डर बनाने हैं, फाइल बनाने हैं, बनाते रहो, ठीक है। और एक चीज़ और ख्याल रखना है आपको कि जिस component के लिए आप स्टाइल लिख रहे हो उसका भी नाम सेम रखना, तो दोनों ऊपर नीचे ही रहेगा। देखो सब component आपस में सेम है, ऐप जे एस और ऐप सी एस एस एक जगह पे है, index dot C S S index dot J S एक जगह पे है। उससे आपको पता भी चल रहा है कि ऐप जो ऐप डॉट सी एस एस था वो इस फाइल के लिए बनाया है, ऐप डॉट जे एस के लिए, और इंडेक्स डॉट सी एस एस जो हमने स्टाइल लिखा है वो इंडेक्स डॉट जे एस के लिए लिखा है, ठीक है। तो इंडेक्स डॉट जे एस में हम लोग क्या कर रहे हैं, यूनिवर्सल लिख दे रहे हैं, बॉडी वॉडी का कलर देना है तो वो हम लोग यहाँ पे देते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको हर चीज़ के लिए सी एस एस लिखना है, मैंने लेकिन आपको बता दिया कि सी एस एस कैसे अटैच किया जाता है। अब जिस चीज में आपको सी एस एस का जरूरत नहीं है उसको लिखने की जरूरत भी नहीं है। जैसे मान लो यहाँ पे ये जो पेरेंट ऐप डॉट जे एस है हमारा, इसके लिए हमें कोई भी सी एस एस लिखने की जरूरत नहीं था तो नहीं लिखेंगे, ये वाला फाइल डिलीट कर देंगे ऐप डॉट सी एस एस, क्या दिक्कत है, ठीक है। मैंने यहाँ पे सी एस एस जान जानबूझ के बना बना के आपको दिखाया, लेकिन सी एस एस कोई कंपलसरी तो है नहीं, हो सकता है किसी चीज के लिए सी एस एस हमें जरूरत ना हो तो उसको नहीं लिखेंगे, राइट। ऐसा नहीं है कि जिस कम, एक component बनाया तो उसके लिए सी एस एस बनाना जरूरी है, ऑल्दो आपको पड़ेगा, जरूरत तो पड़ेगा ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे हमने ऐप डॉट जे एस में कोई भी जे एस एक्स या एच टी एम एल का कोड नहीं लिख रहे हैं तो उसको स्टाइल भी नहीं करना होगा। क्यों? क्योंकि ऐप डॉट जे एस को हम लोग as a parent component use कर रहे हैं, जहां पे बाकी component आके इकट्ठा होगा और उसके बाद उस इकट्ठे हुए पूरे component को हम लोग इंजेक्ट कर देंगे index dot C S S J S में, और इंडेक्स डॉट जे एस लेके जाके उसमें रूट वाला जो डिव है उसमें पुट कर देगा। तो अब आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि components कैसे बनाते हैं और एक component दूसरे component में कैसे अटैच होता है। जैसे देखो अभी हमने क्या किया, एक चाइल्ड component बनाया और उसको parent component के अंदर घुसाया था। मतलब हमने क्या किया, एक सब component बनाया और उसको यूज कहाँ किया, ऐप डॉट जे एस नाम का एक component, ऐप डॉट जे एस भी तो एक component है, ठीक है, तो उसके अंदर हमने किया। तो आपको पता चल गया होगा कि अब बहुत सारे component में जब तोड़ेंगे तो उसको इकट्ठा कैसे करेंगे, ठीक है। और भी आगे अभी हम लोग सीखने वाले हैं। जब अभी अब मैं क्या करूंगा, कि अभी तो मैंने बस एच वन एच टू ऐसे लिख के दिखाया, अब कुछ थोड़ा सा बना के देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो इतना बेसिक मैं जानबूझ के बता रहा था ताकि जब बनाना स्टार्ट करते हैं तो हमारा थोड़ा सा ध्यान क्या बन रहा है इस पर भी रहता है, ठीक है। तो अभी हम लोग कुछ बना के ही सीखेंगे बाकी का काम, लेकिन ये बेसिक्स था इसलिए मैंने आपको बता दिया। और अभी इसको फिर से थोड़ा सा क्लीन करेंगे और फिर आगे प्रोजेक्ट पे आगे बढ़ेंगे। तो हम लोग साथ साथ में इसमें क्या करने वाले हैं, एक छोटा मोटा प्रोजेक्ट बना बना के ही देखेंगे, ठीक है। हम लोग ए, ए, छो-, कुछ ऐसे ही H one H two tag use करने वाले नहीं है, हम लोग एक छोटा सा प्रोजेक्ट बना के ट्राई करने वाले हैं, ठीक है। जैसे जैसे हमारा प्रोजेक्ट बढ़ता जाएगा उसमें फंक्शनैलिटी बढ़ता जाएगा, राइट।